दोस्तों पहले तो दिवाली की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। एंड दोस्तों आज की वीडियो का हमारा जो टॉपिक है, तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको मैं टॉप ऐसे तीन म्यूचुअल Fund बताऊंगा दोस्तों, जिसमें अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो दोस्तों आपको अच्छा खासा रिटर्न मिल जाएगा। दोस्तों अगर आपका टारगेट है मिनिमम सात साल और मैक्सिमम दस साल, तो आज का म्यूचुअल Fund है दोस्तों, उसमें दोस्तों मिनिमम सात साल के लिए और मैक्सिमम दस साल के लिए अगर आप इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हो तो इन तीनों mutual Fund में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। दोस्तों जो तीनों mutual Fund है दोस्तों, इनने जो रिटर्न दिया है, इनका जो बेंचमार्क है दोस्तों उससे भी काफ़ी ज़्यादा रिटर्न दिया है। अब दोस्तों बात यह थी कि बेंचमार्क क्या होता है, तो दोस्तों इसकी कंप्लीट वीडियो मैं बनाऊंगा दोस्तों, इसकी कंप्लीट दो वीडियो बनाऊंगा। पहली वीडियो जो रहेगी दोस्तों उसमें बताऊंगा बेंचमार्क क्या होता है, कैसे कैलकुलेट करा जाता है। एंड जो सेकंड वीडियो रहेगी उसमें मैं पर्टिकुलर आपको बताऊंगा कि किसी भी Fund का जो बेंचमार्क होता है वो कैसे चेक करा जाता है, उसका जो रिटर्न होता है उसको हम कैसे चेक करते हो। अभी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ दोस्तों क्या होता है। जैसे मान लीजिए आपका कोई mutual Fund है, जैसे मान लीजिए एक्स वाई जेड कोई mutual Fund है, आपको बारह परसेंट का रिटर्न दे रहा है, ठीक है। अब मान लीजिए उसका जो बेंचमार्क है वो दस परसेंट है, तो दस परसेंट बेंचमार्क है और आपको रिटर्न मिल रहा है बारह परसेंट, मतलब दो परसेंट ज़्यादा मिल रहा है। तो इसका मतलब है कि हमारा जो बेंचमार्क है उसको वो बीट कर रहा है, तो आपका जो mutual Fund है वो दो परसेंट से बीट कर रहा है, इसलिए वो mutual Fund आपका काफ़ी अच्छा है, ठीक है। अगर मान लीजिए बेंचमार्क आप, आपका दस परसेंट है और कोई mutual Fund आपको नौ परसेंट का रिटर्न दे रहा है, तो वो mutual Fund बेकार माना जाएगा, क्योंकि वो अपना जो टारगेट है, ठीक है, उसको भी अचीव नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं विकास स्वागत करता हूं आपका Grow Business Finance Hub में। दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि mutual Fund से रिलेटेड हर वीडियो आपको इस चैनल पर मिलता रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। एंड दोस्तों दो दिन वीडियो नहीं आई थी दिवाली के चक्कर में, लेकिन अब कंटिन्यू आपको वीडियो मिलेगी। दोस्तों जो मैं आपको बेंचमार्क की वीडियो बता रहा हूं दोस्तों, वो वीडियो आपको कल मिलेगी। कल तीन बजे दोनों, कल तीन बजे पहली वीडियो मिलेगी और कल शाम को आठ बजे दूसरी वीडियो आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए हमारा जो पहला Fund है दोस्तों वह है Parag Parikh flexi cap fund, ठीक है। पहला Fund कौन सा है? Parag Parikh flexi cap fund. अब दोस्तों इसके रिटर्न की अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे पहली चीज देखो, मैं जितनी भी बात कर रहा हूँ वो कितने की कर रहा हूँ दोस्तों, दस साल की, ठीक है। ये पूरा जो आपको डेटा देखने को मिल रहा है वो दस साल का मिल रहा है, ठीक है। ये दस साल का मैं डेटा इसलिए बता रहा हूँ, ठीक है, जिससे अगर आप इन्वेस्टमेंट करो, ठीक है, ये बिल्कुल सिलेक्टेड Fund है दोस्तों, ठीक है, आप दोस्तों इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। ये दस साल का मैं आपको एनालिसिस इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों जिससे आपको पता चल सके कि Fund का लास्ट टेन ईयर में परफॉर्मेंस क्या था, ठीक है। तो पराग पारिख फ्लेक्सी कैप हमारा पहला Fund है दोस्तों। इसने जो आपको रिटर्न दिया है पिछले दस साल में वो दिया उन्नीस पॉइंट छत्तीस परसेंट, अराउंड ऑफ मान लीजिए बीस परसेंट का इसने रिटर्न दिया है, ठीक है। अब इसका अल्फा अगर हम देखें, अल्फा परसेंटेज है सेवन पॉइंट तिरपन परसेंट, अराउंड ऑफ मान लीजिए आठ परसेंट। अब बात आती है कि अल्फा क्या है दोस्तों। इसका जो मैंने आपको बताया था बेंचमार्क, दोस्तों बेंचमार्क से इसने क्या करा है दोस्तों, बेंचमार्क से सेवन पॉइंट तिरपन परसेंट ज्यादा रिटर्न दिया है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं अल्फा। क्लियर है। उसका जो भी दोस्तों रिटर्न है बेंचमार्क का, उससे कितना रिटर्न ज़्यादा दिया है? सेवन पॉइंट तिरपन परसेंट बेंचमार्क से ज़्यादा रिटर्न दिया है, ठीक है, इसलिए इसको अल्फा रिटर्न बोलते हैं, ठीक है। अब इसका बात करते हैं एयूएम की। एयूएम की दोस्तों इसका फंड का साइज कितना है, असेट्स कितनी है, तो है दोस्तों बयालीस हजार सात सौ पिचासी करोड़ रुपए का इसका क्या है दोस्तों, असेट्स है, ठीक है। अब दोस्तों किस किस सेक्टर में इसने पैसा इन्वेस्टमेंट कर रखा है, देखो फाइनेंशियल में कर रखा है तीस परसेंट, सर्विस में कर रखा है पंद्रह परसेंट, टेक्नोलॉजी में कर रखा है ग्यारह परसेंट। दोस्तों इसकी टोटल सेक्टर हैं दस सेक्टर हैं, लेकिन दस के अंदर दोस्तों जो तीन सेक्टर सबसे मजबूत है, पहला है फाइनेंशियल, दूसरा है सर्विस, तीसरा है टेक्नोलॉजी, ठीक है, चौथा है दोस्तों ऑटोमोबाइल, पांचवा है हेल्थ केयर। मैंने पांच इसलिए रखे दोस्तों क्योंकि पांच ही काफ़ी स्ट्रांग है, ठीक है। अब बात आती है इसकी होल्डिंग। दोस्तों इसकी होल्डिंग वैसे तो बहुत सारी होल्डिंग है, लेकिन जो मेन मेन होल्डिंग है H D F C bank, Bajaj, I T C, Axis bank और आई सी आई सी, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट दोस्तों इसकी होल्डिंग है वो मैंने यहाँ पे लिख रखी है, जिससे आप आराम से इजीली देख सको। दोस्तों अगर आपको चेक करना है तो पर्टिकुलर आप ग्रो एप्लीकेशन में जाके इजीली चेक कर सकते हो, ठीक है। दूसरा दोस्तों हमारा जो फंड है S B I Contra Fund. दोस्तों इस फंड ने दोस्तों आपको जो रिटर्न दिया है पिछले 10 साल में वो दिया है सत्रह पॉइंट तेरह परसेंट का, अराउंड ऑफ दोस्तों इसको सत्रह परसेंट ही आप मान लो, ठीक है। अब दोस्तों इसका अगर हम अल्फा काउंट करें तो चौदह पॉइंट चौंसठ परसेंट का इसने रिटर्न दिया है। क्लियर है दोस्तों। इसके दोस्तों हम फंड के साइज की बात करते हैं तो इसका फंड का साइज है सोलह हजार तीन सौ सैंतीस करोड़ रुपए का, ठीक है। अगर इसके सेक्टर की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे देख लीजिए सोलह ट्रैक्टर सोलह सेक्टर के अंदर दोस्तों टोटल फंड मैनेजर ने पैसा इन्वेस्टमेंट करा है। अब सेक्टर कौन कौन से हैं, फाइनेंशियल सेक्टर है दोस्तों इक्कीस पॉइंट पिचहत्तर परसेंट, फाइनेंशियल में कितना इन्वेस्टमेंट कर रखा है इक्कीस पॉइंट पिचहत्तर परसेंट, एनर्जी में कर रखा है चौदह पॉइंट उन्नीस परसेंट, टेक्नोलॉजी में कर रखा है दोस्तों सात पॉइंट इकतीस परसेंट का, ठीक है। एंड बाकी है दोस्तों हेल्थ केयर, ऑटोमोबाइल सर्विस, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं, ठीक है। अब बात आती है इसकी होल्डिंग की। होल्डिंग देख लीजिए दोस्तों, इसकी कंप्लीट बैंकिंग सेक्टर की है। वैसे तो काफ़ी ज़्यादा होल्डिंग है, लेकिन यहाँ पे मैंने बैंकिंग सेक्टर की लिख रखी है जिससे आपको ट्रस्ट क्रिएट हो सके। ICICI, HDFC bank, PNB, Axis bank, clear है दोस्तों। अब दोस्तों थर्ड नंबर पे हमारा जो फंड है वो आईसीआईसी का फंड है दोस्तों, डिस्कवरी वैल्यू फंड, ठीक है। इसने दोस्तों आपको जो रिटर्न दिया है उन्नीस पॉइंट सिक्सटी सिक्स परसेंट का, उन्नीस पॉइंट छियासठ परसेंट का रिटर्न दिया है। इसके अल्फा की बात करें तो दोस्तों इसका अल्फा है ग्यारह पॉइंट चौबीस परसेंट का। दोस्तों फंड के साइज की बात करें तो है तैंतीस हजार नौ सौ उनचालीस करोड़ का, काफ़ी अच्छा फंड साइज है दोस्तों। इसमें दोस्तों जो इसकी टोटल सेक्टर है पंद्रह सेक्टर के अंदर इसने पैसा इन्वेस्टमेंट करा है। पहला सेक्टर है फाइनेंशियल का। अब यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए फाइनेंशियल जो है ना आपको तीनों में दिखेगा और तीनों में दोस्तों टॉप पे दिखेगा। देखो इसमें तीस परसेंट है, इसमें इक्कीस पॉइंट पचहत्तर परसेंट है, इसमें इक्कीस पॉइंट पचपन परसेंट है, ठीक है। तो आप ये देखो जब भी आप फंड का एनालिसिस करो ना तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट यहाँ पे लिखे हुए हैं ये चीज़ देखो उसमें कितना परसेंट इन्वेस्ट कर रखा है, जिससे आपको क्लियर हो सके हाँ ये फंड हमारा बढ़िया है। तो यहाँ पे देखो फाइनेंशियल में है इक्कीस पॉइंट पचपन परसेंट, एनर्जी में सोलह पॉइंट उनतीस परसेंट और हेल्थ केयर में दोस्तों ग्यारह point ninety one percent, around बारह परसेंट आप इसको मान सकते हो। बाकी है दोस्तों communications, technology, automobile, service, insurance, ठीक है, काफ़ी अच्छे इसके सेक्टर्स हैं। अब बात करते हैं इसकी होल्डिंग की, तो होल्डिंग देख लो दोस्तों, H D F C bank, Bharti Airtel, I C I C, Reliance, Axis bank. तो दोस्तों ये कंप्लीट आपके तीन Fund है दोस्तों। दोस्तों Fund का जो एनालिसिस होता है वो दो तरीके से होता है। एक तो दोस्तों इसको जो एनालिसिस होता है वो बेंचमार्क से होता है। अगर आप सिंपल देख लो कि Fund का रिटर्न कितना है और उसका बेंचमार्क का रिटर्न कितना है, वो आप उसको बीट कर पा रहा है या नहीं। अगर वो बीट कर, कर पा रहा है तो रिटर्न अच्छा है, बीट नहीं कर पा रहा है तो रिटर्न बेकार है। एक तो ये तरीका है दोस्तों जिससे आप आपका जो Fund है वो सिलेक्ट कर सकते हो। मान लीजिए आप पोर्टफोलियो क्रिएट करना चाहते हो तो दोस्तों ऐसे करके आप कंप्लीट एनालिसिस कर सकते हो, ठीक है, बेंचमार्क को लेके। सेकंड तरीका यह है दोस्तों, अगर आप बेंचमार्क को नहीं देखते हो तो दोस्तों मैंने इसकी कंप्लीट वीडियो बना रखी है। वो तरीका क्या है दोस्तों, लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चैनल पे भी वीडियो मिल जाएगी, यहाँ पे आपको इमेज शो हो रही होगी। तो दोस्तों ऐसे जाके आप कंप्लीट वीडियो, कंप्लीट आपका जो Fund है उसका एनालिसिस कर सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री श्याम दोस्तों।